प्रतिवर्ष यानी कि हर साल 3 मई को आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। और आप लोग देखते हैं कि हर साल World Press Freedom Index भी आता है, यानी कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक भी जारी होता है। और इस तरह की जब रिपोर्ट आती है, कोई इंडेक्स आता है, कोई दिवस मनाया जाता है, तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए। मैं इसलिए बोल रहा हूं कि अगर आप लोग अपने एग्जाम के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि आपके एग्जाम में इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। प्रीलिम्स हो, मुख्य परीक्षा में आप देखिए, अगर कहीं आप लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं और मीडिया के ऊपर आप लोग कुछ लिख रहे हैं तो वहां भी इनफैक्ट का आप लोग उपयोग कर सकते हैं। और हमारे देश में मीडिया का क्या हाल है ये तो आप लोग भी जानते हैं। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ भी कहते हैं मीडिया को आप लोग। तो अभी 180 देशों की सूची में 161वां स्थान मिला है हमें, यानी कि कहने का मतलब आप लोग समझ रहे हैं। मान लीजिए एक क्लास में 180 बच्चे बैठे हुए हैं और किसी बच्चे का स्थान 161वां आता है 180 में से, तो आप लोग क्या कहेंगे, अच्छी स्थिति है या बुरी स्थिति है? स्वाभाविक सी बुरी स्थिति है। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और हमारे पड़ोसियों में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, ये जलीय सीमा हमारी श्रीलंका से भी लगती है, पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी भी आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगी। तो चलिए हम लोग इसके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। अगर आपकी आपके एग्जाम में कोई सवाल पूछा जाएगा तो आसानी से आप लोग उसका जवाब भी दे पाएंगे। 180 देशों के सूचकांक में छत्तीस दशमलव बासठ अंक के साथ भारत को एक सौ इकसठवां स्थान मिला है। सबसे पहले तो आप लोगों से यही पूछ लेगा कि अभी हाल ही में, या आपसे कहें कि क्या पूछे आप लोगों से, क्या कहेगा आपसे, कहेगा कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है, तो आप लोग बता देंगे एक सौ इकसठवां। और पिछले साल यानी कि 2022 में भारत का क्या स्थान था, एक सौ पचासवां था, एक सौ पचासवां था, ये आप लोग याद रखिएगा। और विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की बात करें तो उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इस दिवस की घोषणा उन्नीस सौ इक्यानवे में यूनेस्को के आम सम्मेलन की सिफारिश के बाद की गई थी। अब यहाँ संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है, यूनाइटेड यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। और आप देखते हैं कि इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिल जाएगा। और यूनेस्को की बात करें तो आप देखें the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization की बात हो रही है। इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी। पेरिस फ्रांस में इसका आपको हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। पर आप देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे के विंडहॉक घोषणा यूनेस्को द्वारा अपनाया गया, जो भी चिन्हित करता है। प्रेस की स्वतंत्रता के महत्व, पत्रकारों के अधिकारों की रक्षा, स्वतंत्र और मुक्त मीडिया को प्रोत्साहित करने के महत्व के बारे में जन जागरूकता बढ़ाने के लिए इस दिवस को मनाने का दिवस का आयोजन किया जाता है। और 2023 की थीम क्या रखी गई? Shaping a future for rights, freedom of expression as a driver for all the all other human rights, इस बार की थीम रखी गई है। थीम से भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। अगर हम लोग विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 के प्रमुख पॉइंट देखें तो शीर्ष पर कौन रहा है, सबसे अच्छी स्थिति किसकी रही और सबसे बुरी स्थिति किसकी रही? सबसे अच्छी स्थिति है नॉर्वे की, आयरलैंड की, डेनमार्क की। और सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाले ये तीन टॉप देश हैं। कौन कौन से? Norway, Ireland, Denmark. Norway, Ireland, Denmark. और इस सूची में सबसे नीचे यानी कि बुरी स्थिति की किसकी है? वियतनाम, चाइना, उत्तर कोरिया। वियतनाम, चाइना, उत्तर कोरिया। टॉप पर नॉर्वे, आयरलैंड, डेनमार्क। नीचे से टॉप कौन कर रहा है? वियतनाम, चाइना, उत्तर कोरिया। भारत के पड़ोसी देशों की बात करें तो श्रीलंका 2022 में आप देखें एक सौ छियालीसवें तुलना में इस वर्ष सूचकांक में 135वें स्थान पर महत्वपूर्ण सुधार किया है। यानी कि जो हमारा पड़ोसी श्रीलंका है वो हमसे आप देखिए अच्छी स्थिति में 135वें नंबर पर है। पाकिस्तान 150वें नंबर पर है, पाकिस्तान भी हमसे अच्छी स्थिति में है। अन्य तीन देशों की अन्य देशों की बात करें तो तजिकिस्तान एक स्थान नीचे खिसक कर एक सौ तिरपनवें स्थान पर है। भारत 11 स्थान खिसक कर एक सौ इकसठवें स्थान पर, तुर्की 16 स्थान नीचे एक सौ पैंसठवें स्थान पर है। और ये समस्या फिर से काफी खराब हो गया है भारत की स्थिति। भारत का विश्लेषण करें तो सूचकांक में भारत की स्थिति वर्ष 2016 में 133वें स्थान पर थी और इसके बाद से आप देखिए इसमें लगातार गिरावट आ रही है। इस गिरावट के कारण पत्रकारों और राजनीतिक रूप से पक्षपाती मीडिया के खिलाफ बढ़ती हिंसा है। जो आप लोग आरोप सुनते रहते हैं ना मीडिया पर, उसी की बात हो रही है। दूसरी घटना जो सूचना के मुक्त प्रवाह को खतरनाक रूप से प्रतिबिंबित करती है वह है कुलीन वर्गों द्वारा मीडिया आउट आउटलेट्स का अधिग्रहण, जो राजनेताओं के साथ घनिष्ठ संबंध बनाए रखते हैं। अभी एनडीटीवी को किसने खरीद लिया तो आप समझिएगा ये भी कारण है। संगठन का दावा है कि भारत में कई पत्रकार अत्यधिक दबाव के कारण खुद को सेंसर करने के लिए मजबूत हैं, मजबूर हैं।
और विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक की बात करें तो 2002 में 2002 से रिपोर्टर्स सेंस फ्रंटियर्स या फिर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा प्रत्येक वर्ष प्रकाशित की जाती है, यानी कि हर साल ये जारी की जाती है 2002 से। पेरिस में स्थित आरएसएफ संयुक्त राष्ट्र यूनेस्को यूरोपीय परिषद फ्रैंकोफोनी के अंतर्राष्ट्रीय संगठन के परामर्शी स्थिति के साथ एक स्वतंत्र गैर सरकारी संगठन है और ओआईएफ चौवन फ्रेंच भाषी राष्ट्रों का एक समूह है। सेंसरशिप, मीडिया स्वतंत्रता, पत्रकारों की सुरक्षा जैसे कारकों को ध्यान में रखते हुए रिपोर्ट में 180 देशों को उनके प्रेस की स्वतंत्रता के स्तर के आधार पर रैंक प्रदान की जाती। हालाँकि यह पत्रकारिता की गुणवत्ता का संकेतक नहीं है। इसके मापदंडों की बात करें कि किन किन्हें देखकर आप देखते हैं मापदंड किया जाता है। सूचकांक की रैंकिंग जीरो से सौ तक के स्कोर पर आधारित होती है, जो प्रत्येक देश या क्षेत्र को प्रदान की जाती है, जिसमें आप देखिए सौ सर्वश्रेष्ठ संभव स्कोर है, प्रेस स्वतंत्र का स्वतंत्रता का उच्चतम स्कोर है और जीरो आप देखें सबसे खराब स्तर को प्रदर्शित करता है। मूल्यांकन के मापदंड क्या है? तो प्रत्येक देश या देश के स्कोर का मूल्यांकन पाँच प्रासंगिक संकेतकों का उपयोग करके किया जाता है, जिसमें राजनीतिक संदर्भ, कानूनी ढांचा, आर्थिक संदर्भ, सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ और सुरक्षा शामिल रहती है। ये मापदंड है इसके। और भारत में प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में कहाँ बात की गई है? तो अनुच्छेद 19 को पढ़िए आप लोग, संविधान के भाग तीन को, मौलिक अधिकारों को पढ़िए। और अनुच्छेद 19 भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी देता है, जो भाषण की भाषण की स्वतंत्रता आदि के संबंध में कुछ अधिकारों के संरक्षण से संबंधित है। अनुच्छेद 19 एक ए बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रत्येक नागरिक को भाषण, लेखन, मुद्रण, चित्त या किसी अन्य तरीके से स्वतंत्र रूप से विचारों और विश्वासों को व्यक्त करने का अधिकार प्रदान करता है। और प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय कानूनी प्रणाली द्वारा स्पष्ट रूप से संरक्षित नहीं है, लेकिन यह संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत संरक्षित है, जिसमें कहा गया कि सभी नागरिकों को भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार होगा। आप देखें 1950 में सर्वोच्च न्यायालय ने रोमेश थापर बनाम मद्रास राज्य मामले में कहा कि प्रेस की स्वतंत्रता सभी लोकतांत्रिक संगठनों की नींव है। हालाँकि प्रेस की स्वतंत्रता भी पूर्ण नहीं है। अनुच्छेद उन्नीस दो को अगर पढ़ें आप लोग तो कुछ इस पर प्रतिबंध भी लगाए जा सकते हैं, जैसे भारत की संप्रभुता एकता की बात होती है। अगर कोई भारत की संप्रभुता और अखंडता से के महत्व से संबंधित मामले, यानी कि आप देखिए भारत की कोई संप्रभुता और अखंडता को नुकसान पहुंचाता है, तो तब आपकी मीडिया पर भी क्या होगा, प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। राज्य की सुरक्षा, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध, सार्वजनिक व्यवस्था, शालीनता या नैतिकता या अदालत की अवमानना, मानहानि या किसी अपराध के लिए उकसाने के संबंध में ये सब आप अगर रहता है, ये प्रभावित होते हैं, तो मीडिया पर भी क्या प्रतिबंध लग सकता है। ये आप लोग याद रखिएगा आर्टिकल उन्नीस दो के तहत ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और मुझे लगता है कि आपके पास काफ़ी जानकारी आ गई अब, और अगर क्वेश्चंस पूछे जाएँगे तो आसानी से आप लोग उसका आंसर जवाब देने की स्थिति में पहुँच गए होंगे। और किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हुआ करे तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं।